का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। पूछा जा रहा है, ग्रासिया जनजाति में मोरबंदिया रीति रिवाज किस अवसर से जुड़ा हुआ है? ग्रासिया जो जनजाति है उसमें एक रीति रिवाज है मोरबंदिया। पूछा जा रहा है कि वो किस अवसर से जुड़ा हुआ है, विवाह से, सगाई से, जन्म से, या फिर यहां पर ऑप्शन नंबर डी है मृत्यु से। बताइए बताइए, ग्रासिया जनजाति में मोरबंदिया जो एक रीति रिवाज है वो किस अवसर से जुड़ा हुआ है? देखिए ग्रासिया जनजाति याद रखिएगा राज्य की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है, राज्य की तीसरी, राज्य की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति। याद रखिएगा, आपको पूछा जाए राज्य की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है तो याद रखिएगा ग्रासिया। पूछा जाए राज्य में सर्वाधिक ग्रासिया कहां पर है तो गरासी, सी से याद रखिएगा सिरोही। सर्वाधिक ग्रासिया किस जिले में है याद रखिएगा सिरोही। सिरोही के क्षेत्र की आप बात करेंगे तो याद रखिएगा भाकर प्रदेश, ठीक है। और यहां पर पूछा गया है मोरबंदिया। देखिए मोहरबंदिया जैसे सभी क्षेत्रों की अगर हम चर्चा करें तो पंडित जी वंडित जी होते हैं, मोर वोर बांध के सपा वापा बांध के जो शादी करते हैं ना, वही है ग्रासिया जनजाति के अंदर क्या, मोरबंदिया विवाह, ठीक है। तो option number A is correct answer याद रखिएगा। अगला देखिए दूसरा, <clears throat> निम्न में से भीलों की सर्वाधिक आबादी पाई जाती है, बांसवाड़ा में, भीलवाड़ा में, सिरोही में या फिर राजसमंद में। बताइए निम्न में से भीलों की सर्वाधिक आबादी पाई जाती है, ये जो ऑप्शन है इसके अकॉर्डिंग आप बताइएगा, बांसवाड़ा है, भीलवाड़ा है, सिरोही है या फिर राजसमंद। और ये जो भील जनजाति है याद रखिएगा राज्य की सबसे प्राचीन जनजाति है, राज्य की सबसे प्राचीन जनजाति। पूछा जाए राज्य की सबसे प्राचीन जनजाति तो याद रखिएगा कौन सी है, भील जनजाति। और इनमें से ये सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर है आपके सामने A is correct answer Banswara, A is correct answer याद रखिएगा बांसवाड़ा। लीजिए अगला, अगला है मक्का राजस्थान की किस जनजाति का मुख्य भोज है? यानी कि ऐसी कौन सी जनजाति है जिसका जो मुख्य भोजन है वो आपके मक्का है। बताइए, सांसी है, भील है, मीणा है, शहरिया। बताइए।
अब ये तो आप थोड़ा एरिया के हिसाब से बता सकते हैं। देखिए मक्का जो होता है वो सर्वाधिक कहाँ पर है? दक्षिणी राजस्थान में। और दक्षिणी राजस्थान में इनमें जो सर्वाधिक जाति है वह है, याद रखिएगा, भील जनजाति। राजस्थान, दक्षिणी राजस्थान में सर्वाधिक जो जनजाति मिलती है वो कौन सी है? याद रखिएगा भील जनजाति। ठीक है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन हो जाएगा वो होगा आपके सामने बी इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा भील। ठीक है, भील जो जनजाति है उनका जो मुख्य भोजन है वो है आपके सामने मक्का, याद रखिएगा। ठीक है, अगला लीजिए, अगला है निम्न में से अनुसूचित जाति ऐसी में सम्मिलित है, भील, सांसी, शहरिया या फिर मीणा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आप जब पढ़ते हैं ना कि राजस्थान में प्रमुख जनजातियां, तब आप देखते हैं कि एसटी अनुसूचित जनजाति और एससी अनुसूचित जाति। आपके सिलेबस में जो टॉपिक है ना जनजातियों का, उनमें आप देखिए एसटी के अंदर आप पढ़ते हैं मीणा है, भील है, ग्रासिया है, सहरिया है, शहरिया है, कथोड़ी है और डामोर है। ठीक है, ये तो आपके क्या है एसटी। एससी की यदि हम बात करते हैं तो याद रखिएगा सांसी है और कंजर, याद रखिएगा ये दोनों ही जिसमें आती है वो एससी में आती है। ठीक है, तो एसटी अनुसूचित जनजाति में आप ये छह प्रकार की जाति पढ़ते हैं और एससी में आप अनुसूचित जाति में दो जाति पढ़ते हैं, सांसी और कंजर। यहां पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी इज करेक्ट आंसर. ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लीजिए। अगला है भीलों द्वारा लड़की के विवाह के समय घर की दीवार पर बनाए जाने वाले लोक देवी के चित्र को क्या कहा जाता है? यानी कि आप ये समझ लीजिए क्वेश्चन पूछना चाह रहा है कि भीलों में विवाह की देवी किसे कहा जाता है? भीलों में विवाह की देवी मांडना है, भराड़ी है, फड़ है या तहनिशा है। देखिए मांडना तो क्या होता है तो आप सब जानते ही हैं, मांडना है कि लोक कला है। ग्रामीण क्षेत्र में आप अक्सर जानते हैं कि <clears throat> महिलाएं घर का जो आंगन होता है वो गोबर से लेपती है और उसके ऊपर जो मांडने बनाते हैं, जो चित्र बनाते हैं, उससे क्या बोलते हैं, मांडना। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि ग्रामीण अंचल में महिलाओं द्वारा आंगन में गोबर लेप कर उसके ऊपर उकेरे गए चित्र क्या कहलाते हैं, याद रखिएगा मांडना। ये भी एक अच्छा फैक्ट है। तो मांडना तो क्या है, लोक कला। फड़ क्या होती है तो आप सब जानते हैं, कपड़े पर या किसी किसी कपड़े या किसी पर्दे पर किसी ऐतिहासिक घटना, किसी महापुरुष की महत्वपूर्ण जीवनी या फिर लोक देवी देवताओं का जो जीवन है वो चित्र के माध्यम से प्रदर्शित करना क्या कहलाता है? फड़। फड़ सापुरा। तहनिशा क्या होता है? तहनिशा होता है कि कपड़े में गहरी डिजाइन प्राप्त करने के लिए वो क्रिया कौन सी है? याद रखिएगा तहनिशा। यहां पर बचा ऑप्शन एक है भराड़ी। याद रखिएगा भिल्लों में विवाह की जो देवी है वो है भराड़ी देवी। कौन सी है? याद रखिएगा भराड़ी देवी। अच्छा क्वेश्चन है, option number B is the correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। एक लोकानुरंजन मेला क्या कहलाता है? गोटन, मेलनी, हमेलो या खुशनी? बताइए ये क्या कहलाता है? एक लोकानुरंजन मेला क्या कहलाता है बताइए। देखिए, अच्छा ये शब्द देखिए, आदिवासियों आदिवासियों का लोकानुरंजन जो मेला होता है उसे बोलते हैं हमेलो। ऑप्शन नंबर है सी इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा option number C is correct answer. आदिवासियों के अंदर जो मेला है उसे क्या बोलते हैं? हमेलो। लीजिए नेक्स्ट, अगला अगला पूछा जा रहा है, देखिएगा कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में अनुसूचित जनजाति का ग्रामीण एवं नगरीय जनसंख्या में प्रतिशत क्या है? इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बड़े ही इंपॉर्टेंट होते हैं। यहां पर पूछा जा रहा है कि जो एसटी है, अनुसूचित जनजाति, इसकी जो जनसंख्या है वो 2011 के अनुसार पूछा जा रहा है कि रूरल यानी कि ग्रामीण और अर्बन यानी कि जो नगरीय है वो कितने प्रतिशत है। तो याद रखिएगा रूरल तो है आपके 16.9 प्रतिशत, जबकि अर्बन की आप बात करेंगे three point two point three point two प्रतिशत। तो काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। यहाँ पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा। ठीक है, option number A is correct answer. लीजिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, आदिवासियों के उत्थान हेतु कार्यरत माणिक्यलाल वर्मा आदिम जाति शोध संस्थान की स्थापना कब हुई है? 1992, 1975, 1989 या 1964? आदिवासियों के उत्थान हेतु कार्यरत माणिक्यलाल वर्मा आदिम शोध संस्थान जो है यह है आपके उदयपुर में। और वैसे भी नाम से पता चल गया आपको, माणिक्यलाल वर्मा यानी कि माणिक्यलाल वर्मा जिन्हें आप बोलते हैं मेवाड़ का गांधी, मेवाड़ का क्या कहलाते हैं ये? मेवाड़ के गांधी माणिक्यलाल वर्मा। तो ये जो माणिक्यलाल वर्मा आदिम जाति शोध संस्थान है, इसकी जो स्थापना है वो हुई है 1964 में, उन्नीस के अंदर, याद रखिएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है वो हो जाएगा आपके सामने डी is correct answer. पढ़िए भाई पढ़िए। अगला क्वेश्चन लीजिए। अगला है राजस्थान में उंदरिया पंथ किन में प्रचलित है? भीलों में, मीणाओं में, शहरियाओं में या फिर ग्रासियाओं में? देखिए अक्सर आप जानते हैं जब पंथ की हम बात करते हैं तो दो तीन हम पंथ पढ़ते हैं। एक तो आप पढ़ते हैं कामड़िया पंथ। कामड़िया पंथ याद रखिएगा चलाने वाले कौन से थे? याद रखिएगा लोक देवता है रामदेव जी। एक है आपके कुंडा पंथ। कुंडा पंथ चलाने वाले संत आपके लोक देवता कौन है? तो याद रखिएगा राव मलीनाथ जी। दादू पंथ की हम बात करते हैं तो याद रखिएगा संत दादू दयाल, संत दादू दयाल। उसी प्रकार ये पंथ भी आप पढ़ते हैं अक्सर कि राजस्थान में उंदरिया पंथ निम्न में से किसमें प्रचलित रहा है? याद रखिएगा option number A is correct answer, भीलों में। ठीक है, भीलों के अंदर। लीजिए अगला, अगला है पंचताई, एकादशिया और चौरासी किस जनजाति के पंचायत स्तर माने जाते हैं? पंचताई पांच गांव, एकादशिया ग्यारह गांव, चौरासिया एटी फोर गांव। किस जनजाति के पंचायत स्तर माने जाते हैं? मीणा है, शहरिया है, भील है या फिर कंजर है? बताइए। ये आपके पंचायत स्तर है। क्या है? पंचायती स्तर। और ये पंचायती स्तर तीन प्रकार के, पांच गांव याद रखिएगा कहलाते हैं पंचताई, ग्यारह गांव कहलाते हैं आपके एकादशिया और 84 गांव कहलाते हैं चौरासिया। और ये जो पंचायत का स्तर है ये जिस जनजाति में है वो है आपके शहरिया। किसमें है? याद रखिएगा शहरिया में, यानी कि ऑप्शन नंबर है बी is correct answer, याद रखिएगा। ठीक है, शहरिया। हम्म, तो तीन नाम दे दिए इसने, पंचायतिया, एकादशिया और चौरासी, तब जाके इसका आंसर क्या है? शहरिया। लीजिए अगला क्वेश्चन। अब पूछा जा रहा है आपके सामने कि राजस्थान में सर्वाधिक प्रतिशत वाली अनुसूचित जनजाति कौन सी है? राजस्थान में सर्वाधिक प्रतिशत के आधार पर सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति भील, मीणा, गरासिया या फिर भील मीणा। तो अब देख लीजिए राजस्थान में सर्वाधिक, तो वो है आपके राजस्थान में सर्वाधिक मीणा, याद रखिएगा। Option number B is correct answer. देखिए अक्सर आपको एग्जामिनर पूछता है कि राज्य की राज्य की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, तो याद रखिएगा मीणा। अच्छा, दूसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? भील। तीसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? गरासिया। चौथी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? याद रखिएगा शहरिया। तो मतलब ऐसे भी क्वेश्चन पूछे गए हैं डायरेक्ट कि राज्य की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, याद रखिएगा गरासिया। आजकल इस प्रकार के क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे आप जियोग्राफी में क्वेश्चन देखते होंगे, आपको पूछा जाता है कि राज्य की तीसरी सबसे बड़ी चोटी की ऊंचाई कितनी है। अब वो ये पूछ भी नहीं रहा है कि तीसरी चोटी कौन सी है, वो कहाँ है, वो डायरेक्ट ही पूछ रहा है कि राज्य की तीसरी सर्वोच्च चोटी की ऊंचाई कितनी है। तो क्वेश्चन पूछने के तरीके अलग अलग हो गए हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो हो जाएगा आपके सामने बी is correct answer, याद रखिएगा मीणा। ठीक है, चलिए अगला अगला क्वेश्चन है, वह जनजाति जिनके घरों के दरवाजे खिड़की नहीं होते हैं, कथोड़ी है, शहरिया है, कंजर है या फिर सांसी है। देखिए वैसे ऐसे क्वेश्चन तो थोड़ा विवादास्पद भी बन जाता है। आप पुराना पेपर उठाकर देखेंगे तो क्वेश्चन ये पूछ रखा है कि ऐसी कौन सी जाति है जो अपराध करती है इसीलिए घर के दरवाजे और खिड़कियाँ नहीं रखती है। तो क्वेश्चन पूछने का तरीका कैसा भी हो, बस आप ये पकड़िएगा कि आपको पूछा जाए कि ऐसी कौन सी जनजाति है जिनके घरों के दरवाजे और खिड़की नहीं होती है, तो याद रखिएगा वो है आपके कंजर। कौन सी है? याद रखिएगा Kanjar. Option number C is correct answer. अगला अगला है भील जनजाति द्वारा पहाड़ी ढालों पर की जाने वाली स्थानांतरित कृषि क्या कहलाती है? भील जनजाति द्वारा, जैसे देखिए ये कोई क्षेत्र है, ये आपके पहाड़ी, ये वापस मैदानी, ये पहाड़ी और ये मैदानी। तो ये भाग तो क्या है, ये तो भाग है मैदानी, मैदान है, और ये भाग कौन सा है, याद रखिएगा पहाड़ी। अब भील जनजाति द्वारा मैदानी क्षेत्र में जो कृषि की जाती है उसे तो कहते हैं दजिया, और पहाड़ी क्षेत्र में जो कृषि की जाती है उसे कहा जाता है चिमाता।
अब यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है? यहाँ पर पूछा जा रहा है कि भील जनजाति द्वारा पहाड़ी ढालों पर, पहाड़ी ढालों पर जो कृषि कार्य किया जाता है उसे आप क्या बोलते हैं? याद रखिएगा चिम्माता। यदि यहीं पर यह क्वेश्चन होता कि भील जनजाति द्वारा मैदानी क्षेत्रों में की जाने वाली कृषि कौन सी है, तो याद रखिएगा इसका आंसर होता दजिया। स्थानांतरित कृषि का तात्पर्य क्या होता है? स्थानांतरित कृषि का तात्पर्य होता है कि वनों को काट काट कर या फिर स्थान बदल बदल कर जो खेती की जाती है उसे स्थानांतरित कृषि बोलते हैं। स्लैश व बर्न भी कहा जाता है इस कृषि को। इस कृषि को आदिवासियों की कृषि कहा जाता है। इसे ही आप चिम्माता, दजिया और वालरा अलग अलग नामों से जानते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा पहाड़ी क्षेत्रों में चिम्माता, जबकि मैदानी क्षेत्रों में से दजिया कहा जाता है। ठीक है, लीजिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है आपके सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र विचित्र मेला किस जनजाति से संबंधित है? चित्र और विचित्र मेला जो है वो किस जनजाति से संबंधित है? भील, मीणा, कथोड़ी या फिर गरासिया? बताइए। भील, मीणा, कथोड़ी या गरासिया। देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है आपके सामने option number D is correct answer. याद रखिएगा गरासिया। वैसे आप सब जानते हैं कि गरासिया जनजाति का भी एक बहुत प्रसिद्ध मेला है। आपने कभी नाम सुना होगा सियावा का घोर मेला। और सियावा कहां पर है? याद रखिएगा सिरोही में। इसी मेले को कहा जाता है मनखारो मेलो। ऐसा भी पूछा जाए मनखारो मेला का संबंध निम्न में से किस जनजाति से है, तो भी याद रखिएगा गरासिया। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहां पर ऑप्शन नंबर है आपके सामने डी is correct answer. लीजिए अगला एक और बड़ा शानदार क्वेश्चन पूछा जा रहा है, भेड़ बकरी वे ऊंटों का पालन पोषण तथा व्यवसाय करने वाली एक जाति विशेष है। रेड़ो है, रेंकड़ो है, रहल है या फिर रेबारी है। भेड़ बकरी और ऊंट का जो पालन पोषण और व्यवसाय करने वाली जो एक जाति है वो कौन सी है? देखिए यहाँ भेड़ बकरी और ऊंट, बताइए एक बार आप, बाकी नाम से आपको पता चली गया है। चलो भेड़ बकरी से आपको आइडिया नहीं हुआ तो आपको आइडिया हो ही गया है ऊंटों से। तो देखिए ऊंटों की पालक जाति किसे माना जाता है? आप कहेंगे सर ऊंटों की जो पालक जाति है वो है आपके रेबारी। अब ये रेबारी आपके रायका भी हैं, रेबारी, रायका या फिर देवासी, एक ही बात है। इनकी वजह से ही आज हमारे राजस्थान का जो विरासत पशु है, याद रखिएगा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, राजस्थान का विरासत पशु कौन सा है?
याद रखिएगा ऊंट। और इसी विरासत पशु को बचाने का जो कार्य किसी जाति ने किया है तो वो वाकई में रेबारी, रायका और देवासी की वजह से आज हम राजस्थान में ऊंटों को देख पाते हैं। यदि ये जाति नहीं होती तो ऊंट कब के विलुप्त हो जाते। और ऊंट आप जानते हैं रेगिस्तान का जहाज बोलते हैं, रेगिस्तान का जहाज। और इसीलिए तो ऊंट को 2014 के अंदर राज्य पशु का दर्जा दिया गया है। 2014 में इसे क्या दिया गया है? राज्य पशु का दर्जा, याद रखिएगा। तो ये जो जाति है याद रखिएगा option number D is correct answer है, रेबारी रायका। ठीक है, लीजिए अगला एक और बड़ा शानदार सा क्वेश्चन है, आया है खेवना विवाह किस जनजाति में प्रचलित है? खेवना विवाह किस जनजाति में प्रचलित है बताइए। देखिए पूछा जाए इसे खेवना, मलेबो, मोरबंदिया, खेवना, मलेबो, मोरबंदिया और तारना, ये क्या है? डायरेक्ट ऐसे भी क्वेश्चन बढ़ सकता है कभी, तो याद रखिएगा ये सब ग्रासिया जनजाति में, ग्रासिया जनजाति में प्रचलित विवाह के प्रकार है, अलग अलग विवाह। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर है आपके सामने सी is correct answer. लीजिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, पूछा जा रहा है कि फायरे फायरे किस जनजाति से रणघोष है? फायरे फायरे किस जनजाति के रणघोष से है? देखिए दो शब्द होते हैं, दो शब्द हैं, एक तो है, एक तो शब्द है फायरे फायरे, एक शब्द है फतेह फतेह। फायरे फायरे का संबंध जिससे है वह है याद रखिएगा युद्ध नृत्य से, और फतेह फतेह जिस नृत्य से है वह है याद रखिएगा अग्नि नृत्य से, अग्नि नृत्य। याद रखिएगा फायरे फायरे युद्ध जो नृत्य है वो किस जनजाति द्वारा किया जाता है? भीलों द्वारा। और ये जो फतेह फतेह अग्नि नृत्यों में करते हैं ये कौन से संप्रदाय के लोग हैं? याद रखिएगा जसनाती संप्रदाय। ये दोनों ही बड़े अच्छे क्वेश्चन है। फायरे फायरे युद्ध नृत्य, फतेह फतेह अग्नि नृत्य, फायरे फायरे भील जनजाति में और फतेह फतेह जसनाती संप्रदाय द्वारा। तो यहाँ पर जो पूछा गया था उसका राइट आंसर है ए is correct answer, याद रखिएगा फतेह फतेह। ठीक है, हाँ। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन नंबर है आपके सामने अठारह। क्या पूछा जा रहा है? भीलों द्वारा मारू ढोल बजाया जाता है कब? भीलों द्वारा मारू ढोल कब बजाया जाता है? मांगलिक अवसर पर, घोटिया अंबा मेले पर, बीमारी के समय या विपत्ति के समय? ये बड़ा अच्छा और थ्योरेटिकल सा क्वेश्चन है, बताइए, नया सा यूनिक सा क्वेश्चन है, बताइए। हम्म। ये राजस्थान का विरासत पशु तो ऊँट है, राजस्थान का तो विरासत पशु ऊँट ही है ना, राजस्थान में कहाँ हाथी है? हम्म बिल्कुल याद रखिएगा, भीलों द्वारा मारू ढोल जो बजाया जाता है वो किस समय बजाया जाता है? याद रखिएगा विपत्ति के समय। विपत्ति के समय भीलों द्वारा बजाए जाने वाला ढोल कौन सा है? मारू ढोल। लीजिए नेक्स्ट, अगला, अगला है जनजातियों की जनसंख्या के आधार पर राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? बताइए। जनजातियों की जनसंख्या के आधार पर देखिए राजस्थान में जनजातियों की आप बात करेंगे तो सर्वाधिक तो है मीणा, मीणा के बाद में है राजस्थान में सर्वाधिक भील, फिर है गरासिया, फिर है शहरिया, शहरिया के बाद में है डामोर, कथोड़ी। ये हमारे राजस्थान में छह क्या है? जनजाति है। और यहाँ पूछा जाता है जनजातियों की संख्या के आधार पर राजस्थान का भारत में स्थान भी छठा है, याद रखिएगा। राजस्थान में जनजाति छह है और राजस्थान का भारत में जनसंख्या के आधार पर यानी कि जनजातियों की जनसंख्या के आधार पर स्थान भी कौन सा है? याद रखिएगा छठा। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है वो हो जाएगा आपके सामने डी इज करेक्ट आंसर. ठीक है, लीजिए अगला और बड़ा शानदार फैक्ट पूछा जा रहा है, निम्न में से कौन सी लोकदेवी का संबंध कंजर जाति से नहीं है? ऐसी कौन सी लोकदेवी है जिनका संबंध कंजर जाति से नहीं है? जोगणिया माता, इडाना माता, रक्तदंतिका माता या फिर चौथ माता। यानी कि इनमें से तीन ऐसी देवी है जिनका संबंध कंजर जाति से है। देखिए जोगणिया और चौथ माता में तो कोई डाउट भी नहीं है आपको, ये दोनों ही कंजर जाति से हैं। एक कुलदेवी है, एक आराध्य देवी। एक इडाना माता भी याद रखिएगा कंजर जाति से है। रक्तदंतिका जो माता है इनका संबंध कंजर जाति से नहीं है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर जो है वो हो जाएगा आपके सामने यहाँ सी इज करेक्ट आंसर. लीजिए अगला, अगला है पूछा क्या जा रहा है, राजस्थान के कौन से जिलों में सर्वाधिक अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति जनसंख्या पाई जाती है जनगणना 2011 के अनुसार? बताइए 2011 के अनुसार।
बताइए। देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार पूछा जा रहा है एससी कहां पर है और एसटी कहां पर है। देखिए, एससी जहां सर्वाधिक है वो है आपके उदयपुर, और एसटी सर्वाधिक है वो है, सॉरी, एससी जहां सर्वाधिक है वो है जयपुर, और एसटी सर्वाधिक है वो है आपके उदयपुर। तो जयपुर और Udaipur, option number D is correct answer. और यही यदि क्वेश्चन आपको प्रतिशत के आधार पर पूछता कि जनगणना 2011 की दो, जनगणना 2011 के अनुसार एसटी और एससी की जनसंख्या प्रतिशत के आधार पर सर्वाधिक कहां पर है, तो फिर हो जाता गंगानगर और बांसवाड़ा। लेकिन यहां प्रतिशत के आधार पर पूछा भी नहीं है, ठीक है, तो डी is correct answer. लीजिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है आपके सामने 22। पूछा जा रहा है राजस्थान में 2011 की जनगणना के अनुसार किन जिलों में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत उनकी कुल जनसंख्या में अधिकतम और न्यूनतम है। अधिकतम और न्यूनतम दोनों चीजें पूछ ली है यहाँ पर, और पूछा भी क्या जा रहा है एसटी के बारे में। 2011 की जनगणना के अनुसार एसटी, 2011 की जनगणना के अनुसार एसटी जो है, और वो भी किस आधार पर पूछा जा रहा है, प्रतिशत के आधार पर। प्रतिशत के आधार पर यदि मैक्सिमम की आप बात करेंगे तो याद रखिएगा बांसवाड़ा, और न्यूनतम की यदि आप बात करेंगे तो याद रखिएगा वो हो जाएगा आपके मिनिमम बीकानेर। लेकिन आपको डायरेक्टली पूछता कि 2011 की जनगणना के अनुसार एसटी सर्वाधिक कहां पर है, तो याद रखिएगा उदयपुर। लेकिन यहां पर प्रतिशत के आधार पर पूछा तो बड़ा यूनिक सा क्वेश्चन हो जाता है ये, याद रखिएगा option number B is correct answer. ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा B is correct answer. Clear. लीजिए अगला, अगला बहुत शानदार क्वेश्चन, भील जनजाति में पेय पदार्थ हेतु किस पौधे का अधिक उपयोग किया जाता है? ये तो हमने एक दिन चर्चा भी की थी और मुझे आपसे पूरी उम्मीद भी है कि आप इसका बिल्कुल मुझे सही और सटीक आंसर बताएं। बताइए कि भील जनजाति में पेय पदार्थ हेतु किस वृक्ष या पौधे का अधिक उपयोग किया जाता है? अंगूर का, आम का, खेजड़ी का या महुआ का? ये तो आप एक साथ सारे बताइए इसका आंसर।
बिल्कुल। सभी के सही है, कोई दिक्कत ही नहीं है, बिल्कुल शाबाश। देखिए अक्सर आपको इस क्वेश्चन को पूछने का तरीका यह भी होता है, आपको पूछा जाता है कि आदिवासियों का आदिवासियों का कल्प वृक्ष किसे कहा जाता है, और आप कहते हैं सर आदिवासियों का जो कल्प वृक्ष है वो है आपके कौन सा, महुआ, क्योंकि महुआ से प्राप्त होती है महुड़ी, और महुड़ी जो है याद रखिएगा भील जनजाति का पेय पदार्थ है, यानी कि ये देशी शराब है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी। ये जो महुआ है याद रखिएगा इसका साइंटिफिक नेम भी पूछा जाता है, मधुका लोंगाफोलिया, मधुका लोंगाफोलिया। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो हो जाएगा आपके सामने डी is correct answer. ठीक है, तो आदिवासियों का कल्प वृक्ष है, कल्प वृक्ष है महुआ, महुआ से प्राप्त होती है महुड़ी जो कि देशी शराब है। अगला लीजिए, अगला है घमेती निम्नलिखित में से किस जनजाति के लोगों के नेता होता है? घमेती जो है वो किस जनजाति के प्रमुख नेता होते हैं बताइएगा। भील, मीणा, गुजर या ग्रासिया, किसके होते हैं? भील है, मीणा है, गुज्जर है या फिर ग्रासिया है, बताइए। आप कहेंगे सर घमेती जिस जनजाति के मुखिया होते हैं वो भील है, मीणा के वैसे भी आपको पता है पटेल। ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल शाबाश, option number A is correct answer. अगला, अगला है बीजा वे माला। बीजा वे माला राजस्थान की किस जनजाति की शाखाएँ हैं? सांसी की, डामोर की, शहरिया या फिर कंजर की, बताइए। बीजा वे माला, अब काफी बार देखते हैं ऐसा क्वेश्चन एग्जाम ने कई बार पूछ रखा होता है। बीजा वे माला राजस्थान की किस जनजाति की शाखाएँ हैं? जैसे आपको पूछता है ना, जमींदार और चौकीदार, तो जमींदार और चौकीदार याद रखिएगा मीणाओं की दो उपजातियाँ ना, जमींदार मीणा और चौकीदार मीणा। उसी प्रकार बीजा व माला याद रखिएगा किस जनजाति की शाखाएँ हैं? सांसी की। ऑप्शन नंबर है ए इज़ करेक्ट आंसर. ठीक है, लीजिए अगला। अगला है पाल किसे कहते हैं? पाल किसे कहते हैं? और पाल का प्रमुख होता है पालवी। देखिए पाल भीलों की बस्ती कहलाती है, जनजातियों द्वारा की जाने वाली खेती कहलाती है, मीणाओं की बस्ती है या शहरियाओं की बस्ती है? बताइए पाल, पाल किसे कहते हैं? हाँ बताइए। नहीं अच्छा क्वेश्चन है, देखिए बिल्कुल याद रखिएगा। देखिए भीलों का गाँव तो क्या कहता कहलाता है? फला। भीलों की बस्ती क्या कहलाती है? पाल। इस बस्ती का मुखिया क्या कहलाता है? याद रखिएगा पालवी। क्या कहलाता है? पालवी। और वैसे भीलों भीलों का जो मुखिया है वो क्या कहलाता है? याद रखिएगा घमेती। अब ये सब अलग अलग से है कि वो पूछना क्या चाह रहा है, ठीक है, समझ रहे हैं आप? भाई भीलों की बस्ती है पाल, उस बस्ती का प्रमुख है पालवी, लेकिन भीलों का प्रमुख तो कौन है? मुखिया जो है वो घमेती कहलाता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है वो होगा ए इज़ करेक्ट आंसर, याद रखिएगा। भीलों की जो बस्ती है वो पाल कहलाती है और इसी पाल का जो मुखिया होता है वो पालवी कहलाता है, ठीक है, याद रखिएगा। बिल्कुल शाबाश। लीजिए अगला और बड़ा शानदार सा क्वेश्चन, ये भी बड़ा यूनिक सा क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है आपसे, धारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित है? धारी संस्कार, धारी संस्कार, ग्रासिया, मीणा, भील या शहर, शहरिया। सबसे पहली बात तो यह है कि ये धारी संस्कार होता क्या है। देखिए वैसे ऐसी बात नहीं है कि ये केवल इसी जनजाति में प्रचलित है, लगभग आप ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर देखेंगे तो किसी घर में जब बड़े बुजुर्ग की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु होने के बाद में एक बड़ा सा बर्तन लिया जाता है, जैसे आप मान लो जैसे परात है, परात जानते हो ना, जिसमें आटा लगाते हैं, गूंथते हैं, तो उसके अंदर आटा वाटा रखते हैं और वो छत पे रख देते हैं और सुबह जाकर देखते हैं उस आटे पर जिसका आकार बना होता है, हम ये मानते हैं कि घर में जो बड़ा बुजुर्ग मरा है अब वो इस झुणी में आया है। कहते हैं ना कि एक मानव है वो सात जुणी में, कभी वो मनुष्य के रूप में जन्म लेता है, कभी पशु, कभी पक्षी, अलग अलग तरीकों से। तो ऐसी जो परंपरा है वो है धारी संस्कार। और ये प्रॉपरी धारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित है तो याद रखिएगा वो है आपके शहरिया। कौन सी है? याद रखिएगा शहरिया। और ये जो शहरिया जनजाति है, शहरिया जनजाति याद रखिएगा सर्वाधिक जो शहरिया जनजाति है वो राजस्थान के जिस जिले में है वो जिला है याद रखिएगा बारह। अच्छा बारह में भी दो क्षेत्र याद रखिएगा, एक तो है किशनगंज, किशनगढ़ नहीं किशनगंज, किशनगढ़ अजमेर में, और एक याद रखिएगा शाहबाद, ये दो स्थान है आपके बारह के, और याद रखिएगा यहीं पर आपके राजस्थान में सर्वाधिक कौन सी जनजाति है? शहरिया। एक और याद रखिएगा, पूछा जाए सहरिया जनजाति का कुंभ किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा सहरिया जनजाति का जो कुंभ है वो है सीताबाड़ी का मेला। और कई बार ये भी पूछा जाता है कि राजस्थान में ये जो सीताबाड़ी का मेला है ये कहाँ भरता है, सबसे इंपॉर्टेंट स्थान है याद रखिएगा, और वो स्थान है केलवाड़ा। और केलवाड़ा जहां स्थान है वो जिला है याद रखिएगा बारह। तो यहां से काफी बार इस प्रकार के क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, सीताबाड़ी का मेला जो है नहीं क्या वो कपिल धारा मेला भी भरता है उधर। ठीक है, याद रखिएगा सीताबाड़ी का मेला केलवाड़ा बारह, जो कि शहरिया जनजाति का क्या कहलाता है, कुंभ कहलाता है, ये थोड़ा याद रखना है। ठीक है, बाकी याद रखिएगा किशनगंज और शाहबाद दो क्षेत्र। ठीक है, चलिए लीजिए अगला और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सामने। लीजिए पूछा जा रहा है कर्नल जेम्स टोड के अनुसार मीणाओं का जो मूल निवास स्थान है, मीणाओं का जो मूल स्थान है, मूल निवास स्थान निम्न में से कौन सा है? काली घाटी पर्वतमाला, मुकुंदरा पर्वत श्रेणी, आबू पर्वतमाला या फिर काली खोहे पर्वतमाला। यहां पूछा जा रहा है कर्नल जेम्स टोड के अनुसार, बताइए फटाफट कर्नल जेम्स टोड के अनुसार क्या है, बताइएगा। ठीक है, ये बड़ा यूनिक सा क्वेश्चन है, बताइएगा इसका आंसर। बिल्कुल देखिए कर्नल जेम्स टोड के अनुसार मीणाओं का जो मूल स्थान बताया है वो बताया है, याद रखिएगा काली खोहे पर्वतमाला। और याद रखिएगा ये जो काली खोहे पर्वतमाला है इसका विस्तार कहां से लेकर कहां तक है, तो याद रखिएगा इसका विस्तार जो है वो है अजमेर से आगरा, अजमेर से आगरा तक। याद रखिएगा हमारे राजस्थान का एक ऐसा किला भी है, हमारे राजस्थान का एक ऐसा किला यानी कि दुर्ग भी है जो इसी काली खोहे पर्वतमाला पर बना है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। पूछा जाए कि निम्न में से राजस्थान में आमेर किला कौन सी पहाड़ी पर बना हुआ है, तो याद रखिएगा काली खोहे पर्वतमाला पर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहां पर जो ऑप्शन है वो हो जाएगा डी is correct answer. ठीक है, याद रखिएगा। चलिए लीजिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि मारवाड़ क्षेत्रीय जनजाति विकास बोर्ड का मुख्यालय स्थापित किया गया है जोधपुर में, पाली में, बाड़मेर में या उदयपुर के अंदर, बताइए बताइए। अब देखिए।